है लोगाईज वेल्कम बैक टू मड़ो यूटूब चैनल तो आज आज हम लोग آएं है जनपत मार्केट तो चली एह मोग जनपत मार्केट को एक्स्प्रोर भी करेंगे अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें तो चलीए फिर हम वीडियो स्टार्ट करते हैं आप जैसे ही मार्केट में एंटर करेंगे आपको ये बीच में ये सारे आपको स्टाइचूस दिखेगा और इनकी जो प्राइस थी वो 150 रुपीज से स्टार्ट होती थी और इनमें भी आपको सारे डिफरेंट डिफरेंट प्राइस का मिलेगा ये आपको और ये आप अपने घर में सोपीज की जगह पर यूज कर सकते हैं अगर आप जनपत मार्केट में आते हैं तो ये लोग आपको प्राइस बहुत जादा बताएंगे और नए स्टाइल में जो आजकल चूडिया चली है वो भी यहाँ पर आपको मिलेगा और आपको बारगेन करके लेना पड़ेगा फिर हम लोग आते हैं ये टॉप के शॉप में यहाँ पर आपको जो भी टॉप मिलेगा ये देखे इन पर सबका प्राइस लगा हुआ था ये कोई ट्रेंडिंग वाला टॉप नहीं था ये बस नॉर्मल यूज के लिए आपको टॉप ये रेगुलर यूज में आप जो घर पर यूज करते हैं वो आपको मिलेगा यहाँ पर प्लाजो भी आपको 200 रुपीज का मिलेगा जो कि फिक्स प्राइस था मार्केट में थोड़ी ही दूर आगे चलने पर आपको ये एक स्टॉल देखेगा इसमें आपको 250 रुपीज का कोई भी समान लीजे ये उन्होंने बताया कि ये पीतल का है अगर आप छोटा भी लेते हैं तो उसका भी प्राइस 250 रुपीज है और अगर आप बड़े इसका भी लेते है तो उसका भी प्राइस आपको 250 रुपीज का ये सब आप देखिए अब आते हैं हम कुछ इंस्टाग्राम के ट्रेंडिंग टॉप के तरफ ये देखे ये जो आप टॉप देख रहा है इसका प्राइस जो था 450 रुपीज था और यहां पे डिफरेंट डि विड्र्स भी देखने के लिए मिलेगा उनका भी प्राइस अब का लिफरंट डिफरेंट अप। देखे ये सारे हैं आज कल बहुत जाँए डिफ्रेंडिंग में टॉप चलग्र हां आप Tsch. कि यहां पे आपको सउप में देखने के लिए मिलेगा डिफरेंट डिर्डेंट प्राइस भी बहुत कम कर दे रहे थे और अगर आप बारगेन करना चाहते हैं तो बारगेन भी कर सकते हैं फिर हम लोग आते हैं एरिंग्स के सौपे यह 50 रुपीज से स्टार्ट होती थी एरिंग्स यह देखी यह सारे इनके पास इनके पास भी बड़िया कलेक्शन था यह एक मुझे थोड़ा नया लगा यहां और सरोजनी पर यह थोड़ा अलग लग रहा था बाकियों से इनके प्राइस जो थे कोई भी आप इनमें से ले 50 रुपीज के ही थे यह मैं आपको एक दिखाती हूँ यह एरिंग देखी आप यह बहुत प्यारा लग रहा था यह काफी आज कल ट्रेंडिंग में भी यह एरिंग चला हुआ है यह देखिए यह जो आप ड्रेस देख रहे हैं इसका प्राइस इन्होंने 700 रुपीज बताया था बाद में बार्गेन करके इन्होंने 450 रुपीज तक कर दिया था और यह देखिए यह आपको सारे यहाँ पे अभी जो ट्रेंडिंग वाले टॉप चल रहे हैं वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा जनपत एक छोटा मार्केट है बट आपको यहाँ पे बहुत अच्छा अच्छा कलेक्शन देखने के लिए मिलेगा और इसमें एक और plus point है कि यहाँ पे boys का भी collection है एक side में girls का है और ये दूसरे side में आपको boys के लिए collection देखने के लिए मिलेगा ये देखे हैं ये सारे आजकल जो top चला हुआ है आप long में भी ले सकते हैं short में भी ले सकते हैं कुछ ऐसा लेना है आप ऐसा ले सकते हैं यह देखिए इसकूर्ट है यह सारे और इनके सब के प्राइस जो थे डिफरेंट डिफरेंट प्राइस थे और इनके टॉप के जो प्राइस थे वो 350 रुपीज से स्टार्टिंग होते थे आपको यहां पर जिन्स का भी बहुत बढ़िया कलेक्शन देखने के लिए मिलेगा 500 रुपीज से स्टार्टिंग होता था उनका प्राइस और यह देखिए यह सारे आप जो देख रहे यह बहुत जादा ही आज कल ट्रेंडिंग में चला हुआ है आप लोग को तो पता है यह साटा पैसी टाइब कर रहे हैं यह सारे आप नंगे मिले। यह इंस्टे क्राइब करकेत αλλά का लेण यह जो बहुत उणस सेलिबृटी होते हैं वह जारे इसी टाइप के वह पहनते यह और मैं आपको एक ड्रस दिखाती हूँ यह देखिए यह वाइट वाला इन्हों ने पहले इसका प्राइस बताया था 800 रूपीज बट बात में ने इन्होंने प्राइस 450 रूपीज तक कर दिया था लेने के लिए तो आप अगर जाते हैं लाजपत नगर मार्केट तो आप बा आपको पाटी वेर टाइप के टॉप मिलेंगे यह देखिए यह जो आप देख रहे हैं यह सामने से भी बहुत प्यारे लग रहे था अगर आप कैस जोल के लिए भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं यह आपके पार्टी वेर का भी कलेक्शन बहुत सारा एवेलेबल था और ये देखिए प्लाजो इसका प्राइस जो था 250 रुपीज था और ये सब देखिए ये सब आजकल बहुत ट्रेंडिंग में चला हुआ है ये कॉटन के फैबरिक में आपको देखने के लिए मिलेगा ये सारे ये जो आप उपर देख रहे हैं ग्रीन कलर का ये इसका प्राइस था 450 रुपीज था और इन सब का प्राइस जो था 250 रुपीज के थे जनपत नगर मार्केट में आपको ड्रेसेस का नाइट वेर का और लॉंग ड्रेसेस का आपको यहाँ पर बढ़िया कलेक्शन देखने के लिए मिलेगा अगर आप यहाँ आते हैं तो आप प्रीस रुपीज कलर का तो मुझे बहुत प्यारा लगा था इसका प्राइस उन्होंने 550 रुपीज बताया था जनपतनगर मार्केट में आपको इंडियन वेर का भी बहुत बढ़िया कलेक्शन देखने के लिए मिलेगा यह देखे यह सारे आपको कॉटिन के फैबरिक में यहाँ पिन की प्राइस जो थी 450 रुपीज से स्टार्ट होता था आपको पेर में लेना है तो आप पेर भी ले सक लगते हैं जनपतनगर मार्केट में आपको सिल्वर जंग ज्वेल्जी भी देखने के लिए मिलेगा और इनकी जो सबकी प्राइस थी वो बहुत जादा डिफरेंट डिफरेंट थी किसी का प्राइस 100 रुपीज था किसी का प्राइस 200 रुपीज था ऐसे ऐसे करके था और आपको अगर आप यहां आते हैं तो आप यहां पे बारगेन भी करें फिर हम लोग को इसी शौप के बगल में ये होम डेकोर के लिए चीजे दीखा इनके पास भी बहुत बढ़िया कलेक्शन था होम डेकोर के लिए आप चाहे तो यहां से ले भी सकते हैं मैंने शौप नं में गुजराती भी बहुत सारा कलेक्शन था इनके पास ये देखिए और इनकी सबकी प्राइस जो थी डिफ्रेंट डिफ्रेंट थी तो मैं किसी स्पेसिफिक चीज का प्राइस तो आपको बता नहीं सकती हूँ ये देखिए ये जो आफ प्लिप्स देख रहे हैं इनकी स्टार्ट नगर मार्केट में लास्ट में आपको एक सौप ऐसा भी दिखेगा जहां पर आप कोई भी चीज ले वो सिर्फ 50 रुपीज की थे और यहाँ पे मतलब मुझे लग रहे मार्केट में सबसे जादा भीड यहीं पे था आप देखे यह जो आप बैंगल्स ले यह चूड़िया ले यह कुछ भी ले यह आपको फिर सिर्फ 50 रुपीज में मिलेगा और यहाँ पे बहुत जादा ही भीड था और देखे मैं आपको दिखा रही हूँ यह सारे एरिंग्स के आपको कलेक्शन यहाँ पे बहुत प्यारे-प्यारे और सुन्दर भी देखने के लिए मिलेगा और यह देखे यह जो है यह की रिंग था यह भी आपको आप वही 50 रूपीज के स्टॉल के बगल में यह आपको बेल्ट का कलेक्शन मिलेगा यहाँ पे इनके पास बहुत बढ़िया-बढ़िया बेल्ट था और आप इनके प्राइस भी कम करवा सकते हैं यह आपको प्राइस इतना हाई बताएंगे जितना यह होगा भी नहीं बढ़ आपको प्राइस बहुत कम करके लेना पड़ेगा चलिए मैं आपको बेल्ट के कलेक्शन दिखा देती हूँ जो आजकल ट्रेंडिंग में चले हुए हैं और आप देखते रहे हैं जो आपको प्राइस इतना हाईस करें Again के लास्ट मेड़ेट में यह देखनेक लेगा यह आपको फ्लावर होंश 2021 के लिए आप यूजक कर सकते हैं यहाँ पर आपको यह वह देखने लिए मिलेगा कि यहां पर डिप्रंट डिफरेंट टाइप का आपको जार भी मिलेगा जो कि glasses का बना होता है ये देखिए ये सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगा और आपको यहाँ पर colorful stone भी मिलेगा और आपको white वाले भी stone यहाँ पर मिलेंगे ये देखिए आप पतनगर के road site में आपको ये book का एक stall भी देखने के लिए मिलेगा यहाँ पर आपको different different type का books भी मिलेगा मार्केट से जैसे ही आप लोग बाहर निकलेंगे road site पर तो यहाँ पर आपको गुजराती market का stall भी दिखेएगा और आपको home decor के लिए बहुत सारी चीज़े दिखेंगी और चलिए अब हम लोग आप से कहते हैं अलवीदा और आप हमारे चैनल पर अगर नए है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें थांक यूद